Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का जो नेक्स्ट लेक्चर जो हम पढ़ रहे थे कीमोथेरेपेटिक एजेंट, है ना, जो हमारा चैप्टर चल रहा था कीमोथेरेपेटिक एजेंट, उसमें हमारा नेक्स्ट लेक्चर आज हम पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हम लोग क्या पढ़ रहे थे, आ, कुछ ड्रग्स के बारे में जान रहे थे जो हमारे की कीमोथेरेपिक ड्रग्स थे, जिसमें हम लोगों ने पेनिसिलिन पढ़ लिया था। अब आता है सेफेलोस्पोरिन और अमीनोग्लाइकोसाइड को हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे बेटा मैं एक बात बोलूंगा, जितने भी ड्रग्स पेनिसिलिन है, एंटी ट्यूबरकुलर, एंटी ट्यूबरकुलर है, एंटी फंगल है, जो अभी आगे आएंगे या जो मैं पढ़ा रहा हूं, इनको आप लोग फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जो चैप्टर है आपका, सॉरी सब्जेक्ट है आपका d pharm फर्स्ट ईयर का, वहां से लिंकअप करते हुए चलेंगे। अगर कोई टॉपिक वहां और यहां पर है तो दोनों को कंबाइंड रह के पढ़ेंगे। एक बार पहले उसको रिवाइज करेंगे फिर इसको पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि मुझे पता है फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को आप लोगों ने काफी अच्छे से पढ़ाई करी है उसकी, क्योंकि थोड़ा चैप्टर भी वो टफ है और ये सब्जेक्ट pharmacology और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री आपका exit exam में भी आएगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है ना? तो कोई भी टॉपिक तुम्हें लगता है कि यहां और वहां कॉमन है तो दोनों को एक साथ लेके बैठोगे, एक साथ पढ़ोगे, बहुत अच्छी पढ़ाई होगी। ठीक है, तो फटाफट हम इसको स्टार्ट करते हैं हमारे कीमोथेरेपेटिक एजेंट्स को, जहां पे हम पढ़ते हैं सेफेलोस्पोरिन। तो क्या होते हैं सेफेलोस्पोरिन? तो क्या कह रहा है, these are the group of semi synthetic. कैसे हैं ये? सेमी सिंथेटिक हैं। ये मार्क कर लेंगे सेमी सिंथेटिक एंटीबायोटिक। जो चीजें मार्क करा रहा हूं वो पक्के से मार्क करेंगे। Derived from cephalosporin C obtained from fungus Cephalosporium. ये फंगस याद करेंगे, ठीक है, किस फंगस से आता है और ये सेमी सिंथेटिक है, है ना, आधा सिंथेटिक और आधा natural. Now they are chemically related to the penicillin. किससे रिलेट करते हैं ये? पेनिसिलिन को रिलेट करते हैं, पेनिसिलिन से मिलते जुलते हैं ये। The nucleus consist of beta lactam ring. Again important question, जो चीजें मार्क करता हुआ चल रहा हूं उनके मान के चलो कि वहां से वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारा उठ के सकता है, उठ के आ सकता है। इसका जो न्यूक्लियस है उसमें क्या है, बीटा लैक्टम रिंग होती है फ्यूज टू डाईहाइड्रोथाइजीन रिंग, ठीक है ना, सेवन अमीनो सेफेलोस्पो सेफेलोस्पोरेनिक एसिड। तो जो बीटा लैक्टम रिंग होती है वो फ्यूज हो रखी होती है डाईहाइड्रोथाइजीन रिंग से, ठीक है ना, और वो क्या है, सेवन अमीनो। अब सेवन क्या है, इसकी अगर काउंटिंग शुरू करें हम लोग तो यहां से क्या आता है, one two three four five six and seven, ठीक है ना। सातवें पे क्या लगा हुआ है, अमीनो, ठीक है ना, सातवें पे क्या लगा हुआ है, अमीनो लगा हुआ है। अच्छा, नेमिंग इसकी क्यों समझा दी है मैंने, क्योंकि मैंने क्या कहा तुम्हारा ये फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से अगर वहां पे मौजूद है ये, तो नेम ये जो चीज कॉमन हो, हो जाएंगी बेटा इस सब्जेक्ट में और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, वो कॉमन टॉपिक्स या कॉमन स्ट्रक्चर जो होंगे वो तुम्हारा आगे जाके exit exam है या वन मार्क्स क्वेश्चन में उनके बनने की संभावना बहुत ज्यादा होती है, ठीक है ना। तो क्या क्या चीज याद रखने को होगी, ये सेमी सिंथेटिक है, फंगस कौन से फंगस से आ रहा है, कौन सी रिंग मौजूद है इसके अंदर, कौन सी रिंग मौजूद है, बीटा लैक्टम रिंग, क्लियर है? आगे आते हैं। अब कह रहा है by addition of different side chain at position number seven, या सेवन पे ये वाला जो पार्ट है, है ना, ये सेवन आ गया। अब यहां पर ये जो है, ठीक है ना, पोजीशन नंबर सेवन पे अमीन लगा हुआ है, यहाँ पे आर वन लगा हुआ है। तो यहां पर क्या है, अलग अलग साइड चेन जब लगेंगी, साइड चेन मतलब पता ही है, अच्छे से पता है, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में पूरा डिटेल में बताया है मैंने नॉमेनक्लेचर। साइड चेन जब बदल जाती है of beta lactam ring, altering the spectrum of activity. Altering मतलब बदल देता है स्पेक्ट्रम ऑफ एक्टिविटी, इसके काम करने के तरीके को बदल देता है, जिसकी वजह से इसकी एक्टिविटीज चेंज हो जाती हैं, ठीक है। And at position three of dihydrothiazine ring, ठीक है, जो पोजीशन थ्री है, ये जो डाईहाइड्रोथाइजिन रिंग है, ये बीटा लैक्टम रिंग हो गई, ये डाईहाइड्रोथाइजिन रिंग हो गई है, ठीक है, अफेक्टिंग फार्माकोकाइनेटिक। तो यानी कि जब हमारा बीटा लैक्टम रिंग, ये जो बीटा लैक्टम रिंग है, ठीक है ना, इसका सेवन नंबर पे कोई चीज चेंज होती है तो उसकी एक्टिविटी में चेंज आता है, यानी कि उसके फार्माकोडायनेमिक में चेंज आएगा, ठीक है ना। डायनेमिक कह लो या फिर डायनेमिक नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये कहना चाहिए कि वो जिस तरीके से मारता है ऑर्गेनिज्म को उसमें चेंजेस आते हैं। और जब थर्ड पोजीशन में यहां पे कोई ये आर चेंज होता है तो उसकी फार्माकोकाइनेटिक में कि वो बॉडी से किस तरह से बाहर निकलेगा, उस इस एक्टिविटी में चेंजेस आते हैं। Large number of semi synthetic compounds have been produced, ठीक है ना, और सेवन और थ्री पे अलग अलग साइड चेन को हम इंट्रोड्यूस करके एक बहुत बड़ी रेंज यहां पर तैयार कर सकते हैं। फिर क्या कह रहा है, all cephalosporin are bactericidal, mark करेंगे बेटा, साइडल और एक क्या था, स्टैटिक, बैक्टीरियोस्टैटिक होता है और एक साइडल होता है। साइडल मतलब जो किल कर देगा, ठीक है ना, यानी कि ये सबके सब बैक्टीरिया को मार देते हैं, ठीक है। And have the same mechanism of action as penicillin, जिस तरह से पेनिसिलिन काम करता है वैसे इसका काम है inhibition of bacterial cell wall synthesis, mark कर लेंगे ये, ठीक है ना। काम कैसे करता है, बैक्टीरिया की सेल वॉल बनने को नहीं देता है, उसकी सेल वॉल बन नहीं पाती है इसकी मौजूदगी में, तो मर जाता है फिर वो, ठीक है। क्लासिफिकेशन की बात करें तो कह रहा है cephalosporin have been divided into five generation, पांच जनरेशन में हमने इसे डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। This division has chronological sequence, जिस क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस मतलब जिस तरीके से इनका इवोल्यूशन हुआ, जिस तरीके से इनकी खोज हुई एक तरीके से, ठीक है, development. But more importantly take into consideration the overall antibacterial spectrum as well as potency, ठीक है। पर ज्यादातर हम लोग क्या उसका क्या स्पेक्ट्रम है और क्या पोटेंसी है वो ज्यादा इसमें लिया गया, वो ज्यादा मायने रखता है इस क्लासिफिकेशन में। तो first generation, second generation, third, fourth और फिफ्थ, ठीक है ना, ये तुमको याद कर लेना है। अब क्लासिफिकेशन है parenteral oral, parenteral oral, third में भी पेरेंट्रल ओरल, पेरेंट्रल यहाँ पे कोई ओरल नहीं है और यहाँ पे भी कोई ओरल नहीं है, तो ओरल केवल तीन की रह जाएंगी। पेरेंट्रल में सेफाजोलिन, सेफलेक्सिन, सेफेड्रॉक्सिल, सेफिरोक्सिम बड़ा कॉमन है।
और सेफिरोक्सिम ऑक्सीटिल, ये बड़ा कॉमन देख रहे होगे जो आजकल डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब भी करते हैं। सेफेटोक्सिम, और इसमें बता दूं मैं कौन सा है जो सेफेक्सिम बड़ा कॉमन है, देखते होगे तुम लोग, ठीक है ना। अच्छा, पेरेंटल में क्या इंजेक्शन का फॉर्म होता है, तो जनरली आप लोग उससे वाकिफ नहीं होते हो, लेकिन सेफिरोक्सिम, ठीक है ना, इसकी टैबलेट आती है ऑक्सीटिल के रूप में और इंजेक्शन आता है सेफिरोक्सिम के नाम से। तो ये जो मैंने यहाँ पे टिक कराए हैं कौन कौन से, सेफलेक्सिन, सेफाड्रॉक्सिल एंड सेफिरोक्सिम ऑक्सीटिल, सेफिरोक्सिम ये हो गया। देन यहाँ पर सेफ्टीजोक्सिम या सेफ्टॉक्सामाइन, सेफ्टी सेफ्ट्रायोजोन, ये याद करेंगे, सेफ्ट्रायोजोन, ठीक है ना। सेफेक्सिम आ गया यहाँ पर, यहाँ पर सेफेपाइन है और यहाँ पे कोई भी एक याद कर लेंगे, ठीक है ना। तो जैसे मैं हमेशा बोलता हूं कि पहले से सबसे पहले क्या याद रखना है हमको, पांच जनरेशन है, one two three four and five, ठीक है ना, पांच जनरेशन। फिर इनकी parenteral oral, parenteral oral, parenteral oral, फिर इसमें क्या है पेरेंट्रल और पेरेंट्रल, इसका एक एक एग्जाम्पल, इसका एक एग्जाम्पल, इस तरीके से क्लासिफिकेशन याद करना है, एकदम से सारी याद करने मत बैठ जाना, ठीक है ना। बात समझ में आ गई? ओके, आगे आते हैं अपना क्लासिफिकेशन। ये पार्ट तुम लोगों का याद करने का है, खुद से कितना याद कर पाओगे। नेक्स्ट आते हैं डोज। डोज का जैसे बेटा मैंने हमेशा कहा, डोज बहुत सारी होती है, सारी याद नहीं कर पाओगे, तो जितना हो सके कम से कम एक, जैसे कि जो सबसे ज्यादा तुम्हें पसंद हो, जैसे कि मान लो कोई बच्चा कहता है अरे सेफिरोक्सिम तो हमको पता है, इससे तो हम अच्छे से वाकिफ हैं। कोई बच्चा कहता है अरे सेफेक्सिम हमको पता है, हम तो सेफेक्सिम खाए हैं, हमारे घर में आई है, किसी ने खाई है, ठीक है। सेफेक्सिम की डोज सबको ही पता है, दो सौ से चार सौ एम जी की होती है, दो सौ एम जी टैबलेट सुबह शाम दी जाती है, होगी डोज। और मैंने कहा ना सुबह शाम बीडी डोज बड़ी कॉमन है, ठीक है ना। अब यहां पर देखो एक चीज को ध्यान रखेंगे, क्या चीज है वो, आ, ओके, तो कहां कहां डोज दिया सकती है, कितनी डोज है और कहां कहां सर्जरी के समय, ये इंडिकेशन आ जाएगा इसका, क्या आ जाएगा इंडिकेशन। अगर कहीं पे कोई मेंशन है कि किस केस में दी जा रही है तो वो उसका इंडिकेशन हो जाएगा, उसका यूज हो जाएगा। तो इसमें से जैसे मैंने कहा 0.5 से 1 ग्राम बीडी, ज्यादातर सब क्या है 6 से 8 आवरली, ये भी लगभग बीडी हो जाएगा या टीडीएस हो जाएगा। तो जो तुमको पसंद है वो 4-5 डोज तुमको याद कर लेनी है, ठीक है ना, कोई खास नहीं है। अब जैसे यहाँ पर सेफ्ट्रायोजोम है, ये टाइफाइड के केस में 4 ग्राम आईवी डेली 2 दिन तक फॉलोड बाय उसके बाद 2 ग्राम पर डे, ठीक है ना। तो ये रेजिमेन होता है, रेजिमेन मतलब एक तरह का देने का तरीका होता है, till 2 days after fever subside, subside, जब फीवर चला जाता है, ठीक है ना। तो ये कोई भी डोज वैसे मैंने कहा कम से कम 3 तो याद करनी है, और जो कॉमन सभी दवाइयों के ऊपर नजर डालेंगे, जो तुम्हारी दवा जानी पहचानी होगी उसका याद कर लेंगे। चले आगे, इसमें कुछ है नहीं। इन्फ्यूज मतलब क्या होता है, इन्फ्यूज मतलब आईवी हो गया, आईवी, आईवी दिया जा रहा है, ठीक है ना। तुम सिंपल सकते हो 500 mg IV, इतना लिखोगे ना तब भी चलेगा।
500 M G I V over two hour for every eight hour, है ना, दो घंटे में देनी है, 500 ग्राम दो घंटे के दौरान देनी है, एक साथ नहीं देनी है, और हर आठ घंटे में देनी है। यानी 500 ग्राम थोड़ी दे दी, फिर थोड़ी दे दी, फिर पंद्रह बीस मिनट थोड़ी दे दी, फिर थोड़ी, ओवर टू आवर्स, दो घंटे में देनी है, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है? ओके। हम्म, और कोई वर्ड है यहाँ पर बताने लायक? अब जैसे यहाँ पर सेफेक्सिम है for respiratory, urinary and biliary infection, तीन तरह के इंडिकेशन मिल गए हमको यहाँ पर। इंडिकेशन मतलब कहाँ कहाँ हम इसका यूज करेंगे, तो ये सब चीजें बेटा आपको पकड़नी है। जैसे मैंने यहाँ पे एक एक लाइन रीड नहीं करी है, लेकिन अब आपको रीड करनी है, समझनी है, एक एक लाइन पढ़ोगे, कोई चीज मिलती है तो मार्क करोगे। हम्म, यहाँ पे और कोई चीज है नहीं, बाकी डोज है उसको आप रीड कर लेंगे, वो रीड करने वाली जैसे कोई चीज है नहीं यहाँ पर। आगे आते हैं, नेक्स्ट है इंडिकेशन। जैसे इंडिकेशन ऊपर ही आ गया था, तो एज अल्टरनेटिव टू पेनिसिलिन, अगर पेनिसिलिन नहीं है तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं किसमें, ईएनटी। ईएनटी क्या होता है? ई का मतलब आई या ईयर, <laughs> आई या ईयर ईएनटी में कमेंट करो फटाफट, आई या ईयर, आई या ईयर नहीं, आई या ईयर। ई का मतलब क्या होगा? तो यस ईयर होगा, ईयर, नोज और थ्रोट। अपर रेस्पिरेटरी जो हमारा ऊपर का रेस्पिरेटरी पार्ट होता है, एंड क्यूटेनियस इन्फेक्शन जो हमारा स्किन का इन्फेक्शन रहेगा। Respiratory, urinary, soft tissues infection, ठीक है, जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है। स्पेशली कौन कौन सी बैक्टीरिया हैं? क्लेस, क्लेबसीलिया, प्रोटियस, एंट्रोबैक्टर और सेराशिया या सेराटिया। नाम याद कर लेंगे तो बेटर है दो तीन के बैक्टीरिया की, इन बैक्टीरिया के इन्फेक्शन में हम लोग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सेप्टिसेमियास, सर्जिकल प्रोफाइलैक्सिस, प्रोफाइलैक्सिस मतलब प्रिकॉशन के तौर पे दिया जाता है जब सर्जरी होती है। हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस, ठीक है, meningitis, gonorrhoea, typhoid, tonsillitis, mixed infection, है ना, यहाँ पे लिख सकते हो तुम लोग। अब ये नहीं लिखना चाहते हो ऐसे लिख दो, ear infection, nose infection, throat infection, respiratory infection, फिर यहाँ क्या लिख दोगे, एक नीचे क्या आ गया था, सर्जिकल सेप्टिसेमिया का आ जाएगा। तो इस तरीके से छह कम से कम याद कर लोगे, ठीक है। और कॉन्ट्रा इंडिकेशन हमेशा की तरह बहुत ईजी, हाइपर सेंसिटिविटी, रीनल और हेपेटिक फेलियर में दिक्कत होती है, ठीक है। और इसके अंदर एक स्पेशल आएगा, रूमेटिक फीवर में भी नहीं देना है हमको, लैक्टेटिंग और प्रेगनेंसी। तो एक दो तीन चार पाँच, ये चार से पांच तो तुम्हारे कॉमन ही हैं, हर किसी में काम करते हैं इंडिकेशंस, ठीक है ना, होते होते हैं लगभग। हाइपर सेंसिटिविटी यूनिवर्सल है, सब में लिखोगे, है ना, शुरुआत से बताता आ रहा हूं मैं। बात समझ में आई। रीनल फेलियर और हेपेटिक, ये भी ऑलमोस्ट मान के चलो कि 99% में रहेगा ही, ठीक है ना। तो ये तो ऐसे ही याद हो जाता है, इसमें कुछ है ही नहीं। तो ये हमारे पास क्या हो गया, सेफेलोस्पोरिन। नाउ aminoglycosides, क्लियर है, छोटे छोटे हैं लेक्चर, ये फटाफट हो जाएंगे ये, ठीक है। aminoglycosides की बात करें बेटा, यहाँ पे मैं स्ट्रक्चर इसलिए लेके आ रहा हूं कि अगर ये स्ट्रक्चर तुम्हारे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से लिंकअप है, ये टॉपिक तुम्हारे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से लिंकअप है, क्योंकि मेरे को एग्जैक्टली अभी याद नहीं है कि वहां पर दिया है तो किस तरह से दिया हुआ है, तो वहां पर ये तुम्हें क्या होगा यूज, मतलब यूज करने हैं, और ये कॉमन जो टॉपिक हो जाएंगे वहां पे तुम्हें समझने में भी आसानी रहेगी।
तो कह रहा है these are group of natural और सेमी सिंथेटिक एंटीबायोटिक। ये कैसे हैं? नेचुरल है और सेमी सिंथेटिक है। वन मार्क्स क्वेश्चन है। हैविंग पॉलीबेसिक अमीनो ग्रुप, ये अमीनो ग्रुप होता है लिंक्ड ग्लाइकोसाइडिकली। ग्लाइकोसाइडिकली मतलब क्या होता है? ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज क्या होता है, है ना, OH और OH, दो OH मिलके क्या बनाते हैं? वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है, जो हमने कहां पढ़ा था, कार्बोहाइड्रेट के केस में पढ़ा था, ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ठीक है ना। तो ये अपने आपस में जैसे यहां से यहां जुड़ेगा तो ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होता है और आपस में क्या होते हैं, मर्ज हो जाते हैं। टू और मोर अमीनो शुगर्स, ठीक है ना। ये शुगर है, हम सबको पता है किसका फॉर्मूला है, ये शुगर का, यानी कि शुगर कार्बोहाइड्रेट, याद है ना, भूल गए बेटा, इसीलिए कहता हूं मैं। एक बच्चे कमेंट आया था कि सर अमीनो शुगर है तो अब शुगर को आप पूरा एक्सप्लेन कर दो। बेटा सारी चीजें अगर मैं वही सब एक्सप्लेन करता रहूंगा तो लेक्चर फिर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। शुगर मतलब कार्बोहाइड्रेट, अमीनो मतलब अमीनो, तो अमीनो शुगर दो या दो से ज्यादा अमीनो शुगर होती है, ये शुगर है, ये अमीन, तो अमीनो शुगर नाम याद करो, ग्लूकोसामाइन, गैलेक्टोसामाइन, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? ओके, आगे आते हैं। Streptomycin was the first member, ये तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन है। सबसे पहला जो अमीनोग्लाइकोसाइड डिस्कवर हुआ था वो हुआ था streptomycin. First member discovered in 1944 by Waksman and his colleagues, उसके कलीग्स के द्वारा। साइंटिस्ट का नाम यहाँ पे याद रखना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे, ठीक है ना। It assume great importance because it was active against tubercle bacilli. Tuber जो हमारा टीबी था उसके अगेंस्ट ये एक्टिव था, इफेक्टिव था, तो काफी इंपॉर्टेंट था ये। क्लासिफिकेशन की बात करें तो हम इसको दो तरीके से क्लासीफाई करते हैं, सिस्टेमिक है ना और टॉपिकल, जो हमारे ब्लड में जाएंगे और जो हमारे ऊपर तौर से इस्तेमाल होते हैं। ऊपरी तौर मतलब हमारी बॉडी के ऊपरी सरफेस में। अमीकासिन बड़ा कॉमन, जेंटामाइसिन है ना, ये अमीकासिन जेंटामाइसिन मेरे ख्याल से जितने बच्चे मेडिकल स्टोर से, मेडिकल स्टोर पे वर्किंग है या हॉस्पिटल से जुड़े हुए हैं या जिनके किसी भी तरीके से मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो ये दोनों नाम पक्का जानते हैं ये लोग, अमीकासिन और जेंटामाइसिन। देन कैनामाइसिन है, देन नेटिलमिसिन है, देन टोब्रामाइसिन है, सिसोमाइसिन है। क्लियर है? टॉपिकल की बात करें तो नियोमाइसिन और फ्रामाइसिटिन। डोज की बात करें तो एक कॉमन डोज जो अपने पास है जेंटामाइसिन, टोब्रामाइसिन, सिसोमाइसिन और नेटलीमाइसिन का थ्री से five M G per K G per day, और स्ट्रेप्टोमाइसिन, कैनामाइसिन, अमिकासिन की सेवन पॉइंट फाइव से पंद्रह ग्राम M G per K G per day. ये बेटा मैंने यहाँ पे इसलिए दिया है, इसका क्या करना है, इस फॉर्मेट में मैंने क्यों दिया है, इस फॉर्मेट में मैंने इसलिए दिया है कि यहाँ पर तुम लोग यहाँ से एक काम कर सकते हो, क्योंकि ये मेरे दिमाग में बात आई तो मैंने कहा बता दूं, ये इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तरीका इंपॉर्टेंट है। कैसे तरीका इंपॉर्टेंट है, यहां पे तुम लोग क्या कर सकते हो, हम्म, हम्म, ये जो अपनी डोज है ना, देखो याद करने का तरीका है, जैसे कि वन से टू ग्राम, सपोज तुम तीन चार तरह के ड्रग्स याद करना चाहते हो, वन से टू, वन से टू, ओके, और वन से टू कौन कौन है, वन से टू, और कोई है वन से टू नहीं है। तो यहां पर तुम क्या करोगे, क्या लिखोगे, सेफोटैक्सिम। बेटा ये काम तो करोगे, ठीक है। अब तुमको कोई बच्चे कहेंगे सर ये भी आप ही करके दे देते, तो बेटा फिर अभी इतना काम करोगे, इससे क्या है तुमको याद करने में चीजें आसान आएगी। सेफोटैक्सिम आ गया, सेफपायरोम आ गया और सेफपाइम आ गया, सेफपाइम आ गया, कहाँ गया, सेफेपाइम है, अच्छा सेप नहीं है, गलत कर दिया, सेफेपाइम है और सेफपायरोम। ऐसे करके कितना है, वन से टू ग्राम, वन से टू ग्राम बीडी या आईवी जो भी है इसके आगे आप मेंशन कर लेंगे। वन से टू ग्राम ये भी आईवी है, छः से बारह घंटे है, ये कितने हैं बारह घंटे है, जो कॉमन है वो लिख लोगे, ठीक है ना। और ये भी क्या है बारह घंटे, बारह घंटे, तो ये क्या है छः से दो ग्राम बीडी या ट्वेल्व आवरली। तो ये तीन तीन ड्रग तुम्हारे पास क्या है, याद करना आसान हो गया कि अच्छा ये तीन ड्रग का तो एक ही डोज है, बात समझ में आई। <laughs> या ऐसी डोज निकाल ली जिनका डोज कॉमन है, ठीक है। तो इस तरह से मैक्सिमम ड्रग याद कर पाओगे तुम लोग, ठीक है, बात समझ में आई। ये एक तरीका जो मेरे दिमाग में आया तो मैंने कहा लाओ बता दे तुम लोगों को, ओके। तो ये इसलिए यहां पे इसको मैंने लिख रखा था, अदरवाइज ओके। Now gentamicin, इसकी डोज कितनी है, क्या है, ठीक है। कुछ चीजें जैसे कि सिंगल डोज और डिवाइडेड इन थ्री डोज, ठीक है, या तो सिंगल डोज देंगे, तीन डोज में डिवाइड कर देंगे। स्ट्रेप्टोमाइसिन एक्यूट इन्फेक्शन वगैरह हो गया, ट्यूबरक्लोसिस में दिया जाएगा इसको, ठीक है। ओडी और thrice daily for thirty sixty days, ठीक है। कैनामाइसिन हो गया, पंद्रह M G per K G per day दिया जाएगा बीडी, ठीक है। अच्छा इसका मतलब समझ में आया, पंद्रह M G per K G पर, पर डे, पंद्रह एम जी यानी कि अब कोई मान लो कितना है, साठ किलो का है, साठ किलो का इंसान है तो कितना हो जाएगा, पंद्रह एम जी पर किलो है, तो साठ किलो है ना ये, तो पंद्रह इंटू सिक्स कर लेंगे हम लोग, कितना हो गया ये, फिफ्टीन इंटू सिक्स कितना होता है ये, फिफ्टीन सिक्स कितना होता है, नब्बे। तो नब्बे क्या हो गया ये, और एक जीरो है आगे, नौ सौ एम जी या लगभग हम कह सकते हैं पॉइंट नाइन ग्राम है ना, पॉइंट नाइन ग्राम आ जाएगा ये। तो, तो पॉइंट डोज कितने, पॉइंट फाइव I am या बी डी, तो इस तरीके से हम लोग डोज निकालते हैं ये वेट के हिसाब से, उसका वेट से मल्टीप्लाई करके, ठीक है ना। आगे आते हैं तो बेटा इसमें फिर वही मैंने जैसे बताया कि जो डोज कॉमन है इतनी याद कर लोगे इसमें ये भी चल जाएगा, या जो डोज कॉमन है या जो तुमको जिनसे तुम वाकिफ हो, डिपेंड करेगा, कोई बच्चा मेडिकल स्टोर पे काम करता है, उसको कुछ चीजें पता है तो अपनी वही याद रखना, एक्स्ट्रा याद करने की कोशिश नहीं करना, ठीक है। लेकिन हाँ, ये तो याद करना ही है कि ये सारे जो ड्रग्स हैं ये किस कैटेगरी में आते हैं, ये तो याद रखना, उनकी डोज क्या है वो उसी हिसाब से याद करना, अपने आप को लिंकअप करने की कोशिश करना। और जो बच्चा बिल्कुल एकदम फ्रेश है, कभी आज तक इनसे कभी सामना नहीं हुआ, वो अपने मनपसंद से दो तीन डोज अपनी याद करेंगे, ठीक है। अच्छा, इंडिकेशन, अब देखो यहाँ पर मैंने इसको चार्ट दिया है, ये, ये चार्ट मिल गया मेरे को, काफ़ी अच्छा लग रहा था। जैसे मान लो अमिकासिन है तुम्हारा, यहाँ पर डोज भी तुम्हारी मेंशन हो गई, treatment of serum gram negative bacteria, कहाँ पे ये इसका ग्राम नेगेटिव इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल है, ठीक है ना। Gentamicin adult three M G per K G dose भी हो गई, और treatment of pseudomonas infection and wide variety of gram negative infection. ये चीज मैं यहाँ पे क्यों लेके आया, यहाँ पे दोनों चीजें कंबाइंड थी, डोज और इंडिकेशन। तो यहां से क्या है कि ये मैं आप लोगों को बेटा तरीके बता रहा हूं, और आपको लगता है कि आप तीनों चीजें एक साथ याद कर सकते हैं, ठीक है ना, या इंडिकेशन अलग याद कर लें। अब इंडिकेशन मान लो क्वेश्चन अलग से आ गया तो अलग ही याद रखें, चॉइस है तुम्हारी। Gram negative infection, pseudomonas infection, hepatic coma, suppression of GI normal flora pre operatively, fourth drug in combination therapy, ठीक है ना, चौथे ड्रग के तौर पे इसका इस्तेमाल होता है। तो ये सारे इसके क्या है, इंडिकेशंस हैं, ठीक है। क्या क्या इंडिकेशन आ गया, gram negative, pseudomonas infection, hepatic coma and to decrease GI normal flora, जो फ्लोरा जीआई के हमारे पेट के नॉर्मल फ्लोरा होते हैं उनको सप्रेस करने के लिए, सप्रेशन ऑफ जीआई नॉर्मल, ठीक है। प्री ऑपरेटिवली, प्री ऑपरेटिव मतलब ऑपरेशन से पहले, hepatic coma, topical treatment of skin wound, जो हमारे जख्म होते हैं उनको ठीक करने के लिए। तो ये आ गए फोर्थ ड्रग, चौथे ड्रग के तौर पर इन कॉम्बिनेशन थेरेपी। जब कॉम्बिनेशन थेरेपी चलती है तो उसमें चौथे ड्रग के तौर पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर ट्रीटमेंट ऑफ ट्यूबरक्लोसिस। तो फोर्थ ड्रग छोड़ दो, सीधा याद रखो in treatment of tuberculosis, treatment of severe infection if the ocular infection आ गया, ठीक है, सिस्टिक फाइब्रोसिस आ गया। तो ये इस तरह से मार्क कर लेंगे। कुछ चीजें अगर तुमको लगता है कि मैंने रीड नहीं की है तो आप लोग रीड करके मेन मेन इसके अंदर से क्या है इंडिकेशंस निकाल लोगे। तो ये एक तरीका है याद करने का, ऐसे नहीं याद करना, ऐसे याद कर लो, जैसे मर्जी याद कर लो, जो तरीके मैंने जितने बता रहा हूं, ठीक है। दीज आर द इंडिकेशंस बेटा, indications, okay. Now contraindication, हमेशा की तरह अवॉइड अमीनोग्लाइकोसाइड ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, यहां पे अवॉइड करना है, ठीक है। क्या हो सकता है, फीटल ओटो ओटॉक्सिसिटी, कान खराब हो सकते हैं बच्चे के। अवॉइड कॉन्कुरेंट, एक साथ इस्तेमाल किसका, नेफ्रोटॉक्सिक ड्रग, जैसे कि एनएसआईडी वगैरह है उनका और इसका इस्तेमाल एक साथ ना करें। Caution use other potentially ototoxic drug, या दूसरे कोई ओटोटॉक्सिक ड्रग, कान को ठीक करने वाला ड्रग इस्तेमाल कर रहे हो तो उसका इस्तेमाल ना करें। Cautious use in patient less over sixty year, जो साठ साल से ऊपर है उनके अंदर बड़े ध्यान से इस्तेमाल करें, वहां पे कॉन्ट्राइंडिकेशन हो सकता है। रीनल इंपेयरमेंट, ठीक है ना, Do not mix aminoglycoside with any drug in the same syringe और इन्फ्यूजन बोतल, ठीक है, दूसरी एक ही साथ दो, इसके साथ किसी दूसरे ड्रग को मिक्सअप ना करें। कई बार हम लोग ऐसा कर लेते हैं, बट इसके केस में ऐसा ना करें, ठीक है। These are the contraindications, clear है? तो ये अपना छोटू मोटू लेक्चर खत्म हो जाता है, तो जल्दी जल्दी इसके बाकी पार्ट भी ऐसे छोटे छोटे से रहेंगे हमेशा की तरह, ठीक है। तो करना क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना है, कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे कॉल करना है, और, और अच्छी से पढ़ाई करनी है तो इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारी फैसिलिटीज, बहुत सारे क्वेश्चंस भरमार करके हैं इसके अंदर, और पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.